दूद तो बहुत लोग पीते हैं लेकिन कई लोग ऐसे भी हैं जो कचा दूद पीना बहुत बेहतर समझते हैं ऐसा माना जाता है कि पाश्च्यूरीकृत दूद की तुलना में कच्चे दूद में बहुत अधिक प्रोटीन और जीवानू होते हैं लेकिन इसके उपर की गई एक ताजा शोद में बहुत ही चौकाने वाले फायदे सामने आये हैं जिन है जानकर शायद आप कचा दूद पीना ततकाल छोड़ दे एक ताजा शोद के अनुसार, कच्चे दूद का सेवन हमारे शरीर के लिए बहुत नुकसान दायाग होता है किन्तु एक नई शोद में सामने आया है कि पाश्च्यूरीकृत दूद की तुलना में खचा दूद पीने से खाद्य जनित बिमारियों के होने का खत्रा तकरीबन एक सौगुना तक बढ़ सकता है शोद के अनुसार, आम और पर दूद में पाया जाने वाला माइक्रोबियल में इश्चे रीचिया कोलियो 157 के साथ बहुत ही संक्रमन कारी साल्मोनेला, कैमपीलो वेक्टर और लिस्टेरिया बहुत आयत मात्रा में पाया जाता है ये जीवानों मनिश्यों में खाद्य जनिप बीमारियों का गंभीर कारण बनते हैं कच्चे दूद का सेवन करने से टीबी के बैक्टीरिया शरीर में आसानी से प्रवेश कर सकते हैं यदि उचित समय में इसका इलाज न किया जाये तो टीबी हो सकती है यदि कोई व्यक्ती कच्चे दूद का सेवन करता है तो टीबी के बैक्टीरिया दूद के साथ व्यक्ती के शरीर में बहुत ही आसानी से प्रवेश कर आंतों की टीबी को जन्म देते हैं कच्चा दूद शरीर में अमल को पूरी तरह बढ़ाते हैं यह शरीर के लिए बहुत नुकसान दायक है